जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। आज आपके लिए यूपी पुलिस वाले बच्चों के लिए और यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर वाले बच्चों के लिए एक बहुत शानदार दोस्तों वीडियो लेकर आया हूं। यहां से दोस्तों एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाने वाला है। और जो दोस्तों टॉपिक है आपका भारतीय अनुसंधान संस्थान। अगर दोस्तों आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो आपको भी पता है, आप मॉक टेस्ट लगाते होगे, आप PRACTICE SET लगाते होगे, आप प्रीवियस ईयर लगाते होगे, और दोस्तों यहां से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। और वहां पर दोस्तों कभी-कभी आप दोस्तों गलती कर देते हैं, आप जज नहीं कर पाते कि इसका राइट आंसर कौन सा होगा, क्योंकि चार ऑप्शन दोस्तों वहां पर आपको दिए जाते हैं। और आज दोस्तों जैसे मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, एक भी दोस्तों क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा भारतीय अनुसंधान संस्थान का। एक कहानी के जरिए दोस्तों सब कुछ याद करा दूंगा। इस कहानी को चाहे जैसे भी आप समझें, जैसे भी आप सुने, आराम से ईयरफोन लगाकर दोस्तों सुनना, पूरी वीडियो को दोस्तों देखना, एक भी क्वेश्चन यहां से गलत नहीं होने देगा आपका भाई, ये आपसे वादा है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले दोस्तों मैंने यहां पर लिख रखा है कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहां पर है। देखिए मैं चाहता अगर आपसे तो चार ऑप्शन वाले से भी करा सकता था, लेकिन ऑप्शन में मुझे आपको कंफ्यूज नहीं करना है। मुझे आपके दिमाग में बैठालनी है कि कौन सी संस्थान कहां पर है, कौन सा अनुसंधान संस्थान कहां पर है, कौन सा संगठन कहां पर है। ये दोस्तों मुझे आपके आपके दिमाग में बैठालनी है, इसलिए ऑप्शन से नहीं, हम दोस्तों डायरेक्ट इसको समझेंगे और डायरेक्ट एक एक चीज दोस्तों आपको याद करा दूंगा, बस आप देखते रहिए। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहां है सर? नई दिल्ली में है। सर ये तो नई दिल्ली में है, लेकिन इसको याद कैसे करेंगे ये बताइए सर। भाई भारतीय कृषि, कृषि मतलब किससे संबंधित है? किसानों से। आप सबको पता है कि किसानों ने आंदोलन कहां किया था भाई, जब उनपे कृषि के ऊपर दोस्तों कर वगैरह जब बढ़ाए गए थे सरकार की तरफ से, तो किसानों ने कहां पर आंदोलन किया था? सभी लोग बताएंगे किसानों ने कहां पर आंदोलन किया था जो साल भर उनका आंदोलन चला था। दोस्तों किसानों ने आंदोलन सर कहां किया था? सर आंदोलन सर कहां था? नई दिल्ली में। आंदोलन कहां किया था सर? नई दिल्ली में किया था। किसान कैसे संबंधित होते हैं? कृषि से। तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, याद हो गया ना सब कुछ एक एक भैया। यहां तक ये आपको दिख रहा है ना, यहां तक आपको याद कराऊंगा, यहां से लेकर आकर यहां तक। और यहां से दोस्तों क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, वीडियो एंड तक देखना, बस शर्त एक ही है। kendriye ganna anusandhan sansthan सर कहां पर है? गन्ना, भाई गन्ना, अब गन्ने को सर कैसे याद करूंगा? kendriye ganna anusandhan sansthan। भाई देखो बचपन में हमने एक काम बहुत करा है, हमारे पास जो हम रहते हैं ना जहां पर, यहां पर हमारे पास में एक बाईपास है। बाईपास मतलब वहां पर गाड़ियों का आना जाना खूब होता है, इधर से उधर, इस शहर से उस शहर गाड़ियां आती जाती रहती हैं। अब हमारे सामने जो रोड था वहां पर दोस्तों ट्रैक्टर बहुत आते थे, और ट्रैक्टर किसके होते थे सर? गन्ने के ट्रैक्टर होते थे। किसके सर? गन्ने के ट्रैक्टर होते थे। गन्ने के ट्रैक्टर होते थे तो हम लोग क्या करते थे भाई, दो तीन दोस्त इकट्ठे होते थे, कहते थे आजा भाई तू भी चल, तू भी चल। वो कहते कहाँ चलना है सर, चलना कहाँ ये तो बताइए, चलना सुहेल भाई कहाँ ये बताइए। मैं कहता हूँ भाई गन्ने का ट्रैक्टर आ रहा है, वहां से गन्ना खींचने चलेंगे। मतलब दो तीन दोस्त इकट्ठे होकर एक टूर बनाते थे, टूर एक क्या बनाते थे, टूर बनाते थे और गन्ना खींचने के लिए जाते थे। तो भाई kendriye ganna anusandhan sansthan टूर याद रखना है भाई। चार पांच दोस्त मिलकर टूर बनाते थे और गन्ना खींचते थे पीछे से जाके ट्रॉली से।
ट्रॉली आई, गन्ना खींचा, खेतों से भाग गए। तो भाई kendriye ganna anusandhan sansthan कोयम्बटूर, टूर याद रखना है आपको, कोयम्बटूर। क्लियर है, याद हुआ? चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्त। भारतीय हीरा अनुसंधान संस्थान। अरे यार कोई गर्लफ्रेंड आपकी होगी, यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो, कोई गर्लफ्रेंड है, कोई महिला मित्र है, कोई माताजी है, किसी कोई सिस्टर है, अगर आप उसको हीरे की अंगूठी दे दो, हीरे का गिफ्ट हार गिफ्ट कर दो उसको, हीरे की सो, हीरे की चैन गिफ्ट कर दो उसको, तो भाई उसकी सूरत तो अपने आप खिल जाएगी। ऐसे करके है नहीं, ऐसा कर खिल जाएगी एकदम सूरत, हाँ ऐसे ही खिलेगी। तो किसी गर्लफ्रेंड को, किसी बीवी को, अपनी अपनी किसी की बीवी को नहीं, अपनी बीवी को, ठीक है, तो किसी गर्लफ्रेंड को, किसी अपनी बीवी को कोई भी हीरे की अंगूठी, हीरे का टॉप्स, हीरे का हार अगर गिफ्ट करोगे तो भाई जाहिर सी बात है उसकी सूरत कैसी हो जाएगी, खिल जाएगी भाई, ऐसे ही, हाँ ऐसे ही खिल जाएगी भाई इसकी सूरत, ठीक है। तो भारतीय हीरा अनुसंधान संस्थान से सूरत हो गया याद, आगे आ जाओ फिर। kendriye aalu anusandhan sansthan, भाई शिमला मिर्च और आलू की सब्जी आए है, क्या मजेदार सब्जी होती है, थोड़ा सा आम का अचार हो तो मजा आ जाए, ठीक है। तो केंद्रीय आलू, भैया आलू और शिमला मिर्च की सब्जी याद हो गया, आगे आ जाओ। केंद्रीय वन अनुसंधान, भाई वन, केंद्रीय वन, वन मतलब सर क्या होता है, जंगल, और वनों में बहुत बढ़िया लगता है भाई। अगर मैं रहने वाला हूं मान लो बरेली का, ठीक है, मेरे पास में क्या है, उत्तराखंड है, उत्तराखंड है। आप रहने वाले हो किधरी और साइड के, जैसे मान लो इस साइड के, दिल्ली साइड के या और साइड के आप रहने वाले हो, आपके पास में अगर आपको उत्तराखंड जाना है तो क्या पड़ेगा सर, देहरादून पड़ेगा। देहरादून भी तो उत्तराखंड में ही है मेरे दोस्त। तो वन वगैरह कहाँ होते हैं, जंगल वगैरह वो सर होते हैं आपके उत्तराखंड में। और जब हम लोग जैसे दिल्ली वाले लोग हैं, यूपी वाले लोग हैं, यहाँ गर्मी बहुत बेतहाशा पड़ती है। और जब गर्मी पड़ती है तो गर्मियों में घूमने कहाँ जाते हैं सर, एंजॉय करने, वो जाते हैं वन वाले एरिया में। और वन दोस्तों कहाँ होते हैं आपके उत्तराखंड में। उत्तराखंड में दोस्तों क्या है आपका देहरादून। बस दोस्तों इतना याद रखना है, वन की बात हो जंगल की बात हो, देहरादून में तुरंत भाग के आ जाना है आपको, बस। यहाँ बहुत सुकून है, जबरदस्त आराम है यहाँ पर। जब भी वन की बात हो देहरादून भाग के आ जाओ उत्तराखंड, ठीक है। चलिए केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान, ईंधन क्या सर, हमारा यही तो होता है तेल वगैरह डीजल वगैरह, यही ईंधन है, यही जलता है हमारा। जब गाड़ी चलती है तो ईंधन जलता है मेरे दोस्त, गाड़ी जब चलती है तो ईंधन जलता है। तो केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान, जब गाड़ी चलेगी ईंधन जलेगा, और ईंधन जलेगा तो हो जाएगा सर जलगोड़ा, केंद्रीय ईंधन वाला जलगोड़ा, याद हुआ? आ जाइए सर। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान, भाई मैं आपके सामने तंबाकू खा के आ जाऊं बेहतरीन एकदम, जैसे शक्ति कपूर खा के आता था तंबाकू पिक्चर में, है नहीं। और केंद्रीय तंबाकू, तंबाकू खा के आ जाऊं और मेरा मुंह कैसा हो जाएगा, फिर तंबाकू खाते खाते बात करूंगा ऐसा मुंह उठा के बंदर की तरह मेरा मुंह हो जाएगा, बंदर बंदर, ठीक है। तो बंदर से आप याद रखेंगे भैया राज मुंद्री, बंदरी को दोस्तों मुंद्री, राज मुंद्री, तंबाकू से राज मुंद्री, क्लियर है मेरे दोस्त? आ जाइए सर। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये कहाँ है? करनाल में है सर। याद कैसे करें भाई, हरियाणा के छोरे गाने सुने होंगे आपने, बहुत बढ़िया, हरियाणा के देसी बालक है, है नहीं। तो देसी बालक कैसे हैं भाई, देसी दूध पी रहे हैं, देसी घी खा रहे हैं, देसी भैया सब्जी हो रही है उनके पास में। तो डेयरी है, ठीक है, डेयरी है। और अंकित बैनपुरिया भी आपने सुना होगा भाई, बैनपुरिया जो है आपका बेहतरीन एकदम जबरदस्त बॉडी वॉडी है। तो कहाँ का सर? हरियाणा में ही पड़ता है आपका करनाल। तो डेयरी की बात हो, भैंस की बात हो, जहां भी देसी बात होगी वहां पर हरियाणा आपका जरूर होगा, ठीक है। तो डेयरी से आपका क्या बनेगा? हरियाणा मतलब करनाल, ठीक। राष्ट्रीय डेयरी पूछ ले, करनाल ठोक देना है, कुछ भी नहीं देखना है। भारतीय मौसम अनुसंधान केंद्र, भाई मौसम की बात अगर हो और आपका दिल्ली ना हो तो ऐसी बात हो नहीं सकती। तो भारतीय मौसम की बात होगी दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली का मौसम का कोई भरोसा नहीं है कि कब दोस्तों जबरदस्त गर्मी पड़ जाए और कब अचानक से बारिश हो जाए, क्योंकि मैं दिल्ली में छह साल रहा हूं, मुझे पता है, ठीक है। तो भाई केंद्रीय मौसम से याद रखोगे भैया नई दिल्ली, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय औषधि, बात हो रही है केंद्रीय औषधि की। यहां पर एक डाउट आपका क्लियर करता हूं, जहां पर बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, वो डाउट आपका सर कौन सा है? देखिए औषधि जो होती है ना, ये देसी दवा होती है एक तरीके की, देसी, ठीक है, देसी दवा एक तरीके की औषधि जिसे हम लोग बोलते हैं। और दोस्तों एक हमारी होती है अंग्रेजी दवा। अंग्रेजी दवा जर वही हम जो ले लेते हैं, पैरासीटामोल है, कालपोल है, ये सब अंग्रेजी दवा है। और अगर आपसे पूछे देसी दवा औषधि के बारे में, भाई पहले औषधियां तो ही चला करती थी, पहले कोई इंग्लिश दवाइयां थोड़ी थी। आज से पहले की अगर आप बात करेंगे तो औषधियां चला करती थी। तो औषधि की अगर बात करेगा तो आप लखनऊ ठोकेंगे, क्योंकि हम रहने वाले हैं उत्तर प्रदेश के, पेपर दे रहे हैं यूपी पुलिस का, उत्तर प्रदेश में पुलिस बनने का। और अगर हमें कोई दिक्कत होगी, कोई परेशानी होगी, तो हम भैया कहाँ जाएंगे? हम भैया राजधानी ही तो जाएंगे। तो हमारी तो राजधानी लखनऊ है, और हमें अगर दवा की जरूरत होती भाग के कहाँ जाएंगे? लखनऊ जाएंगे मेरे भाई। तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र लखनऊ। लेकिन यहीं पर अगर आपसे पूछ ले, क्या पूछ ले सर, अंग्रेजी दवाई के बारे में अगर आपसे पूछ ले अंग्रेजी दवाई, तो अंग्रेजी दवाई दोस्तों कहाँ आपकी है? तो अंग्रेजी दवाई का लगा के ठोक के आना दोस्तों ग्रेटर नोएडा। और जितने भी दोस्तों जो आपके जैसे व्हील चेयर है, मतलब जितने भी आपके इक्विपमेंट होते हैं हॉस्पिटल वाले, जैसे व्हील चेयर है और कोई बहुत बहुत सी मशीनें वगैरह हैं, उनका भी दोस्तों जो प्रोडक्शन होता है सर कहाँ होता है? ग्रेटर नोएडा ठोक देना दोस्तों। तीन क्वेश्चन मैंने यहां से आपके तैयार करा दिए हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है kendirye chamda anusandhan केंद्र। भाई चा यहां से निकाल दो और चा की जगह चेन्नई ठोक दो, इससे ज्यादा कुछ नहीं दोस्तों इसमें याद रखना है। kendirye chamda में दोस्तों चेन्नई ठोक कर आ जाना है, कुछ भी नहीं देखना है। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, एक मुट्ठी भर के मैंने चावल निकाले, आपके मुंह में भर दिए कच्चे, और आपसे कहूं चबा इसको, चावल को तब तक चबा जब तक इसको तोड़ ना दे। और जब आप मुंह से चावल चबाओगे ना तो कैसी आवाज निकालोगे सर? कटक कटक की। भाई कच्चे चावल ठूंस दिए मैंने आपके मुंह में, आवाज कैसी आएगी? कटक कटक की आएगी। दिल पे मत लेना, समझा रहा हूं चीजों को, ठीक है। भारतीय मौसम वेधशाला, भाई मौसम वेधशाला, भारतीय मौसम, तो भाई मौसम जब पूरा बनता है तभी मजा आता है। ये जरा सा बादल आया, दो चार बूंदे पड़ी, मजा नहीं आया। मोदी जी क्या कहते हैं? मजा नहीं आया। मजा जब आएगा जब मौसम पूरा बनेगा भाई, तो मौसम पूरा पूर्ण। क्लियर है मेरे दोस्त? आगे आ जाइए। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, भाई वनस्पतियों की बात हो रही है और वनस्पतियों की बात हो रही है तो हम चलेंगे सीधा कहाँ? लखनऊ। मंडी लगी है भाई, कहाँ चलेंगे? लखनऊ चलेंगे भैया। चलिए, केंद्रीय मस्तिष्क अनुसंधान संस्थान, भाई आपका मस्तिष्क, आपका दिमाग, तभी आप एग्जाम निकालेंगे जब गुड होगा, ठीक है। तो मस्तिष्क आपका जब गुड होगा ना, गुड़गांव, जब मस्तिष्क गुड होगा तभी ये एग्जाम निकलेगा उत्तर प्रदेश पुलिस का, उत्तर प्रदेश एसआई, उत्तर प्रदेश लेखपाल, सभी एग्जाम तभी निकलेंगे जब आपका मस्तिष्क गुड होगा मेरे भाई। समझ पा रहे हैं मेरी बातों को? तो चलिए समझते रहिए। राष्ट्रीय दलहन चीनी अनुसंधान संस्थान, भैया अगर आपकी माताजी कहें कि आज मैं खाने में बेटा दाल बना रही हूं, कौन सी दाल बना रही हो मम्मी जी? अरहर की दाल बना रही हूं। बेटा तू खाएगा? बेटा तू खाएगा? बोल ही नहीं रहा है तू, तेरे तो कान पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है दाल के नाम से। तो भाई दलहन है, चीनी है, कान पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मम्मी कहेगी बेटा दाल बना रही हूं, तू खाएगा? कुछ नहीं बोलेगा तू। क्या करेगा भैया? कान पर ठोक देगा, तेरे कान पर कोई जू नहीं रेंगेगी, ठीक है। दलहन चीनी का कानपुर ठोक दो। केंद्रीय भवन निर्माण संस्थान, भाई भवन किसको कहते हैं? एक बहुत शानदार घर जो एक बेहतरीन जगह हो, बहुत शानदार जगह हो, और जब भवन का नाम होगा तो रुड़की आ जाएगा। और रुड़की दोस्तों कैसे याद रखेंगे? केंद्रीय भवन रुड़की में दोस्तों आप सभी को पता है क्या है सर, आपकी साबिर पाक की दरगाह शरीफ है, और वहीं पर दोस्तों आपकी जो नहर निकली हुई है वही नहर दोस्तों आपकी हरिद्वार जाती है। तो दोनों जगह दोस्तों आप आपके धर्म के हिसाब से मान लीजिएगा, दोनों जगह आपकी पूजनीय हैं, हरिद्वार भी और आपकी रुड़की में साबिर पाक की दर, दरगाह भी जो आपकी साबिर पाक दरगाह के नाम से है। तो केंद्रीय भवन दोस्तों रुड़की, तो इस प्रकार से भवन और रुड़की को दोस्तों रिलेट कर लेना आप अपने हिसाब से। केंद्रीय विष, भैया दवा कहाँ मिल रही थी बताइए, दवा कहाँ मिल रही थी? केंद्रीय विष पूछ लिया उसने, केंद्रीय विष अनुसंधान संस्थान। मैं अभी आपको कहाँ दवा दिला के लाया था बताइए सर, कहाँ दिला के लाया था? लखनऊ में दिला के लाया था। ये देखिए औषधि वाली दवा कहाँ दिलाई थी? लखनऊ में। और विष अगर सांप काटेगा तो भाई बंदा कहाँ जाएगा एडमिट होने? लखनऊ जाएगा मेरे दोस्त। जब विष सांप ने काट लिया, जहर छोड़ दिया, बंदा कहाँ जाएगा सर? लखनऊ जाएगा, नहीं जाएगा एडमिट होने। अभी तो समझाया था मैंने औषधि कहाँ मिल रही है, लखनऊ में मिल रही है। सांप काटेगा तो कहाँ जाएगा? लखनऊ जाएगा। लो सब याद हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं? केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान, याद नहीं हुआ तुझे? अभी नारियल उठा के ऐसे करके फेंक के मारूं और तेरे यहां से लग जाए, चटाक से तेरी बोल जाए और खून की पिचकारी से निकल जाए, तो तू कहे क्या कहेगा? काश मैंने सर को आंसर सही दे दिया होता, ना सर ने नारियल मारा होता, ना मैं चुचियाया होता। <laughs> ठीक है, तो काश नारियल सर ने मारा ही ना होता, मैंने आंसर दे दिया होता तो नारियल ना मारा होता, काश।
काश, तो काश से क्या हो जाएगा सर? कासरकोड, और ये दोस्तों पड़ता है आपका केरल में, ठीक है। डीजल लोकोमोटिव वर्क डीएलडब्ल्यू दोस्तों वाराणसी में है। यहाँ पर ही दोस्तों हमने बीटेक के दौरान ट्रेनिंग की थी, ये आप मुझसे याद कर लीजिएगा कि सोहेल सर ने बीटेक के दौरान डीजल लोकोमोटिव वर्क्स में ट्रेनिंग की थी, जो सर आपकी वाराणसी में है, ठीक है। इतनी बात सभी बताएंगे एक बार, सभी को समझ में आई और सभी को यहां तक वीडियो पसंद आई है, यहां तक अगर आप आए हैं तो एक शेयर जरूर कर कर जाएंगे, सभी दोस्तों में शेयर कर कर जरूर जाएंगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और शेयर जरूर करेंगे। लाइक करें ना ना करें, शेयर जरूर करना है आपको, ठीक है। केंद्रीय नमक अनुसंधान संस्थान, भाई स्विमिंग पूल में नहा के और भी नमकीन हो गई हो भाई, कोई लड़की, कोई भी फॉरेनर आप गए घूमने, थाईलैंड गए, आए है क्या जगह, थाईलैंड गए, स्विमिंग पूल में नहा के कोई लड़की आई तो भाई तुमसे बात थोड़ी करेगी, भाव तो खाएगी ही भाई, भाव तो खाएगी ही, इतनी खूबसूरत जो है। तो केंद्रीय नमक की जब बात होगी ना तो भाव जरूर खाएगी मेरे दोस्त, केंद्रीय नमक से बनेगी मेरे दोस्त भावनगर। केंद्रीय भैंस, मैंने आपको समझाया भैया, जब भी बात हमारी होगी डेयरी की, दूध की, उसी प्रकार दोस्तों कहाँ की बात होगी, हरियाणा में जाएगा हमारा सभी डेयरी है, तो भैंस कहाँ होगी, हिसार। हिसार दोस्तों हरियाणा में ही पड़ता है आपका, तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान आपका पड़ता है हिसार में, हिसार हरियाणा में, ठीक है। प्लाज्मा, भाई एक लोग कहते नहीं है मोदी जी का दिल बहुत बड़ा है, तो हम लोग बच्चे तौर पे क्या याद करते थे, प्लाज्मा दिल, ठीक है। तो मोदी जी का दिल बहुत बड़ा है, तो प्लाज्मा जहां भी होगा तो मोदी जी कहाँ के भाई, एक तरीके से गांधीनगर के, ठीक है। मोदी नगर तो याद रखते ही है ना, तो गांधीनगर या ऐसे मान लीजिए गांधी जी का दिल बहुत बड़ा है, प्लाज्मा मतलब दिल और गांधी जी का, तो प्लाज्मा मतलब गांधीनगर बहुत बड़ा दिल है, ठीक है। केंद्रीय ट्रैक्टर अनुसंधान संस्थान, भाई किसान आ रहे हैं, नई दिल्ली आ रहे हैं धरना देने, किसान यहीं से चले थे। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ था, नई दिल्ली था। किसान कहाँ पर पहुंच रहे हैं, ट्रैक्टर से पहुंच रहे हैं, और कहाँ पर पहुंचेंगे मेरे दोस्त, ये पहुंचेंगे नई दिल्ली में। तो केंद्रीय ट्रैक्टर अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में, समझ गए। आइए, केंद्रीय लीची अनुसंधान संस्थान, भाई लीची मुजफ्फरपुर की बहुत शानदार है, तो मुजफ्फरपुर की लीची बहुत शानदार है, ऐसे याद रखेंगे। भारतीय पेट्रोलियम, भाई मैं आपसे कह रहा हूं उत्तराखंड चलना है, गाड़ी ले चलिए यार तू अपनी, यार मेरी गाड़ी खराब है आज, तू अपनी गाड़ी ले चलिए, तू क्या कहेगा, अरे यार मैं नहीं ले जाऊंगा मेरी गाड़ी यार, पापा लेके गए मेरी गाड़ी यार, तू ले चल यार, कहीं जुगाड़ कर ले यार गाड़ी की। गाड़ी मेरे दोस्त कोई नहीं ले जाना चाहेगा, क्यों? क्योंकि उत्तराखंड में मेरे दोस्त रोड यूं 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 ऐसे रोड होते हैं और वहां पे पेट्रोल बहुत खर्च होता है। तो भाई केंद्र भारत पेट्रोलियम क्या क्या याद रखेंगे, देहरादून, क्योंकि पेट्रोल भैया उत्तराखंड वाले एरियो में बहुत खर्च हो जाएगा, दोस्त गाड़ी ले जाना नहीं चाहेगा। केंद्रीय सड़क, भाई सड़कें तो दिल्ली की जबरदस्त हैं, सड़कें क्या हैं दिल्ली की, जबरदस्त हैं, तो केंद्रीय सड़क नई दिल्ली। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास, ये आपका हो जाएगा दोस्तों हैदराबाद, ठीक है, हैदराबाद दोस्तों आपका हो जाएगा। चलिए केंद्रीय आम, आम से याद रखेंगे दोस्तों लखनऊआ आम, लखनऊआ, ठीक है।
राष्ट्रीय पुरातात्विक सर्वेक्षण। दोस्तों पुरातात्विक पुरानी पुरानी चीजें कहां सर? हैदराबाद में चार मीनारी है, ठीक है, हैदराबाद में चार मीनारी है, तो पुरानी मतलब पुरातात्विक मतलब पुरानी, तो कोलकाता याद रखना मेरे भाई, ठीक है, कोलकाता, क्लियर है। केंद्रीय तिलहन अनुसंधान संस्थान, ये कहां है सर? ये है आपका हैदराबाद में है। केंद्रीय हल्दी अनुसंधान संस्थान, अब आपकी शादी है, ठीक है, तो आप हल्दी थोड़ी लगाओगे खुद, कहेगा तमी लगा दो, क्या कहोगे? हल्दी तुम्हारी है तो क्या कहोगे? तमी लगा दो जी, तमी लगा दो, हल्दी तमी लगा दो। तो हल्दी दोस्तों याद रखेंगे, तमी लगा दो मतलब दोस्तों तमिलनाडु, तमी लगा दो हल्दी, इसका मतलब तमिलनाडु। दोस्तों आपको सब कुछ मैंने याद करा दिया, देखिए यहां से लेकर मैं आपको यहां आ गया, एक एक चीज दोस्तों मैंने आपको याद करा दी है इस क्लास में। अब दोस्तों मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, अब बताइए दोस्तों आपको यहां से अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप क्या गलत कर पाएंगे जीवन में उसे कभी? एक बार कमेंट कर कर जरूर बताइए कि आप गलत कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। एक क्वेश्चन पूछता हूं, जल्दी से आंसर देना उस सभी का। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, बिल्कुल सही जवाब, ऐसे ही जवाब आने चाहिए। चलिए और पूछता हूं एक क्वेश्चन आपसे, चलिए बताइए, राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, जल्दी से बताइए, राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, बिल्कुल सही जवाब। ए मूर्ख, बहुत पिटेगा तुझे, घूंसों से मारूंगा, अब गलत आंसर दिया। चल फिर से बता, चल जल्दी से बता, चल पूछता हूं, भारतीय हीरा अनुसंधान केंद्र, ऐसे ही सूरत खिलनी चाहिए मेरे दोस्त, ऐसे ही आंसर आपके आएंगे। और यूपी पुलिस की तैयारी करने वाले बच्चे सभी लोग इस वीडियो को जरूर ज्यादा से ज्यादा लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन को भी खरीदेंगे, क्योंकि दोस्तों बेहतरीन बुक है। इस बुक में सारे दोस्तों आपको सिलेबस पर आधारित पुस्तक आपको देखने को मिलने वाली है। इस बुक का नीचे लिंक DESCRIPTION में दिया है, स्टडी गाइड है, आप इसको परचेस कर सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों प्रैक्टिस करने के लिए दोस्तों आप इनकी PRACTICE SET की बुक ले सकते हैं। दोस्तों इसमें 8 सॉल्ड पेपर हैं, 15 PRACTICE SET हैं और 2500 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न हैं। दोनों किताबों के लिंक दोस्तों आपको DESCRIPTION में मिलेंगे। इन किताबों को दोस्तों आप लोग परचेस कर सकते हैं। जितनी वीडियो दोस्तों मैं लेकर आऊंगा इस सीरीज में, एक से एक शानदार वीडियो, और पूरी उम्मीद करूंगा दोस्तों कि जहां से मैं पढ़ाऊं वहां से क्वेश्चन बने, ठीक है, 100% नहीं कहता, लेकिन ये चीज आपके कभी ना कभी दोस्तों एग्जाम में जरूर काम आएगी। और कभी ना कभी नहीं देखना, हमें यूपी POLICE CONSTABLE देखना है और उसी के अकॉर्डिंग ही दोस्तों मैं सिलेबस को पढ़ाऊंगा आपका। तो ये दोस्तों मैं एक तरीके से ऐसा नहीं है कि पूरा मैं सब कुछ कंप्लीट करूंगा, मैं वहां से आपको पढ़ाऊंगा जहां से क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो मेन चीज, मेन क्रीम दोस्तों मैं आपको पढ़ाने की कोशिश करूंगा और एक एक बेहतरीन तरीके से कहानी के जरिए, ट्रिक के जरिए से आपको चीजें डिलीवर करने की पूरी दोस्तों मैं कोशिश करूंगा। इस कोशिश में आप मेरे कितना साथ हैं वो मुझे देखना है। तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट जरूर करेंगे कि वीडियो कैसी लगी, क्लास कैसी लगी, मेरे द्वारा लगाया गया एफर्ट आपको कैसा लगा, और आप इन फ्यूचर मुझसे क्या चाहते हैं इन आने वाले 17-18 दिनों में जब तक आपका एग्जाम है, ये भी दोस्तों कमेंट कर कर जरूर बताएं। किस सब्जेक्ट को आप ट्रिक के जरिए से पढ़ना चाहते हैं वो भी जरूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।